अपने देश की भौगोलिक स्थिति ऐसी है जहां साल में औसतन 300 दिन धूप आती है। प्राकृतिक ईंधन कम हो रहा है और पेट्रोल डीजल की कीमतें लगातार बढ़ रही है। बिजली प्रति यूनिट कमर तोड़ रही है। ऐसे में सौर ऊर्जा नया ठौर दिख रहा है। मनपा परिवहन विभाग ने बस स्टैंड और सौर ऊर्जा पर चलने की पहल की है। फिलहाल हिंगना रोड स्थित ऑरेंज सिटी डिपो में 17 केवी बिजली उत्पादन क्षमता का सौर ऊर्जा प्रकल्प लगाया गया है। यहाँ के कार्यालयीन काम के लिए सौर ऊर्जा से उत्पन्न होने वाली बिजली का ही उपयोग किया जाएगा। विभाग की योजना संपूर्ण डिपो को सौर ऊर्जा से चलाने की है। इससे बिजली की भारी बचत होने का अनुमान है, लेकिन इस अनुमान और हकीकत में बहुत बड़ा अंतर है और इसी अंतर में छिपा है एक गहरा राज, जिसमें करोड़ों नहीं बल्कि अरबों का खेल है।
ऐसा ही अनुमान कृषि उत्पन्न बाजार समिति ने भी लगाया और कलमना मंडी में सोलर सिस्टम लगाने की तैयारी कर ली। मंडी के व्यापारियों को बताया गया कि सोलर सिस्टम लगने के बाद भारी भरकम बिजली बिल से राहत मिलेगी। कहा तो जा रहा है कि कलमना मंडी देश की ऐसी पहली मंडी होगी जहां सोलर सिस्टम लगाया जाएगा। दरअसल मंडी के व्यापारियों द्वारा कई बार ज़्यादा बिजली बिल की शिकायतों के बाद यह फैसला लिया गया। Nagpur के अन्य कार्यालयों में भी धड़ाधड़ सौर पैनल लगाए जा रहे हैं। यह सौर ऊर्जा का ही कमाल है कि Nagpur मेट्रो देश का पहला हरित मेट्रो प्रकल्प है।
दरअसल पेट्रोल की बढ़ती कीमत से लोगों का रुझान इलेक्ट्रिक वाहन की ओर बढ़ रहा है। बैटरी चार्ज कर वाहन दौड़ाए जा रहे हैं। सौर ऊर्जा से फिलहाल दो पहिया या चार पहिया वाहन नहीं दौड़ रहे हैं। इसका मुख्य कारण पैनल बड़ा और वाहन छोटा होना है। Nagpur से सौर ऊर्जा के पैनल की बिक्री देश भर में होती है। इसमें निवेश काफी कम है और फायदा ज्यादा। लेकिन अगर आपके पास उतने भी पैसे नहीं है तो कई बैंक फाइनेंस करने के लिए भी तैयार है। आप सोलर सब्सिडी स्कीम, कुसुम योजना, राष्ट्रीय सौर ऊर्जा मिशन के तहत बैंक से लोन ले सकते हैं। एक अनुमान के मुताबिक इस बिजनेस से महीने में तीस हजार रुपए से लेकर एक लाख रुपए तक की कमाई हो सकती है। इसके साथ ही सोलर बिजनेस के लिए कई स्कीमों के तहत भारत सरकार तीस प्रतिशत तक सब्सिडी भी देती है।
Nagpur समेत राज्य में सूरज की भरपूर रोशनी उपलब्ध है। दूसरे शब्दों में कहे तो सौर ऊर्जा हमारे लिए किसी वरदान से कम नहीं है। Nagpur जिले में सौर ऊर्जा के कई प्लांट लगे हुए हैं, जहां से हर दिन सौर ऊर्जा मिल रही है। सौर ऊर्जा का ग्राफ तेजी से बढ़ भी रहा है। सौर ऊर्जा को बढ़ावा देने के लिए सरकार भी अपनी तरफ से सब्सिडी के रूप में नई नई योजनाएं ला रही है। सरकार खुद भी उपभोक्ताओं से सौर ऊर्जा खरीद रही है। Nagpur जिले की बात करें तो काटोल में सेफसेट कंस्ट्रक्शन बयालीस megawatt, Citra real estate two megawatt, Alias power 12 megawatt सौर ऊर्जा का निर्माण कर रहा है। उपभोक्ता निजी तौर पर भी घर पर सौर ऊर्जा प्लांट लगाकर सौर ऊर्जा का निर्माण कर रहे हैं। धूप अच्छी पड़ने से सौर ऊर्जा प्रोजेक्ट को अच्छा स्कोप मिल रहा है। सौर ऊर्जा से अनगिनत घर रोशन हो रहे हैं।
सौर ऊर्जा का महत्व अब केवल घर, दुकान व इंडस्ट्री तक ही सीमित नहीं रह गया है। उसकी उपयोगिता बैटरी वाहन, सीएनजी, एलपीजी व सौर ऊर्जा तक बढ़ गई है। प्राकृतिक रिसोर्स जैसे कोयला, पानी सीमित है, लेकिन ऊर्जा की उपयोगिता जिस तेजी से बढ़ रही है उससे उसकी मांग भी काफी ज्यादा बढ़ गई है। ऊर्जा में भविष्य की जरूरत सौर ऊर्जा बन गई है। इस मांग को पूरा करने के लिए अपारंपरिक ऊर्जा की ओर बढ़ना जरूरी हो गया है। सरकार की नीति भी अपारंपरिक ऊर्जा को बढ़ावा देने की है। सरकार भी चाहती है कि देश सौर ऊर्जा की तरफ जाए और बिजली पर निर्भरता कम हो। इसलिए राज्य तथा केंद्र सरकारें लगातार सौर ऊर्जा के इस्तेमाल को बढ़ावा देने के लिए सुविधाएं दे रही है। Nagpur परिमंडल की बात करें तो महावितरण के खुद के सौर ऊर्जा के 11 प्लांट कार्यरत है। इसकी क्षमता 13 मेगावाट है। Nagpur महामंडल में हर दिन करीब 400 मेगावाट बिजली की जरूरत होती है।
पाँच साल पहले 100 किलोवाट के सोलर प्लांट के लिए 70 से 80 लाख का खर्च आता था। अब इसके लिए 35 लाख से भी कम खर्च आता है। सोलर प्लांट के प्लांटेशन के लिए खर्च में कमी आने का मुख्य कारण प्लांटेशन के लिए जरूरी सामग्री व कच्चे माल का सस्ता होना है। सरकारी योजना व नीतियां भी सौर ऊर्जा को बढ़ावा देने के लिए पोषक है। महाराष्ट्र या Nagpur की बात करें तो ऊर्जा के मामले में हम बेहतर है। महानिर्मिती की तरफ से राज्य में हर दिन 15,000 मेगावाट से ज़्यादा बिजली का उत्पादन किया जाता है।
भारत में ऊर्जा की भारी कमी है। विश्व बैंक के अनुसार देश में अब भी 20 करोड़ लोगों के पास बिजली की सुविधा का अभाव है। वर्ष 2035 तक भारत में ऊर्जा की मांग में 4.2% प्रति वर्ष की दर से वृद्धि होगी। हालांकि वर्ष 2014 से सौर ऊर्जा उत्पादन के क्षेत्र में काफी तरक्की करने के चलते भारत आज दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा सौर ऊर्जा बाजार बन चुका है। फिर भी भारत की सौर ऊर्जा उपकरण बनाने का घरेलू उद्योग इस अवसर का लाभ उठा पाने में असफल रहा। भारत सौर ऊर्जा उत्पादन के लिए जरूरी मशीनरी का 80% आयात चीन से करता है। इससे एक बड़ा सवाल खड़ा होता है कि क्या भारत के पास वो क्षमता, पूंजी और काबिलियत है कि वो अपने विशाल आयात की जगह जरूरत के सौर ऊर्जा उपकरण स्वदेश में ही बना सके।
दरअसल भारत को तुरंत ही एक ऐसा नीतिगत ढांचा बनाने की जरूरत है जिससे वो सौर ऊर्जा के उपकरणों जैसे सोलर मॉडल के घरेलू निर्माण उद्योग और इनसे जुड़े अन्य उत्पादों के निर्माण को बढ़ाए और इनके आयात पर अपनी निर्भरता कम करके आत्मनिर्भर बने, ताकि देश को स्थायी और कम लागत वाले ऊर्जा संसाधन मिल सके और इनके माध्यम से रोजगार के भी अधिक अवसर पैदा हो। राष्ट्रीय सोलर मिशन से मेल खाती हुई एक ऐसी आक्रामक रणनीति की जरूरत है जिससे सौर ऊर्जा उद्योग का लंबी अवधि के लिए विकास किया जा सके और इसके माध्यम से मुनाफा बरकरार रखते हुए सस्ते आयात का मुकाबला करने लायक निर्माण किया जा सके। अगर भारत ऐसा कर पाता है तो घरेलू सौर ऊर्जा निर्माण उद्योग का विकास होने से भारत वर्ष 2030 तक लगभग 42 अरब डॉलर के सौर ऊर्जा उपकरणों की आयात की बचत कर सकेगा। साथ ही अगले पाँच वर्षों में पचास हजार नौकरियों का प्रत्यक्ष रूप से तो सवा लाख रोजगार का अप्रत्यक्ष रूप से सृजन हो सकेगा।
लेकिन पिछले दिनों देश की कोयला खदानों को प्राइवेट सेक्टर के लिए खोलने के ऐलान के बाद क्लीन एनर्जी, खासकर सौर ऊर्जा पर भारत की प्रतिबद्धता को लेकर सवाल खड़े होने शुरू हो गए हैं। वैसे भी पिछले दो तीन साल से देश सौर ऊर्जा के विकास में बेहद धीमा चल रहा है, क्योंकि सोलर एनर्जी के क्षेत्र में तेज दौड़ने के लिए बनाई गई नीतियां ही अब इसके लिए स्पीड ब्रेकर बन गई है। ऊर्जा पर बनी संसद की स्थायी समिति ने हाल ही में ही क्लीन एनर्जी का टारगेट पूरा न कर पाने के कारण नवीन और नवीनीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय की खिंचाई की है। दूसरे सोलर एनर्जी खरीदने वाली राज्य की बिजली वितरण कंपनियां सोलर पावर सप्लायर्स के पैसे देने में देरी करने लगी है। वहीं सरकार ने भी सोलर पावर कंपनियों के लिए बिजली बेचने के रेट बांध दिए हैं। ये रेट प्रति यूनिट दो दशमलव चालीस पैसे रखी गई है। इससे ज्यादा पर राज्य की बिजली वितरण कंपनियां सोलर पावर खरीदने के लिए तैयार नहीं है।
यह हकीकत है कि सौर ऊर्जा से बिजली बनाने वाली कंपनियों के लिए इस रेट पर बिजली बेचकर बाजार में टिके रहना मुश्किल है। इससे भी उत्पादक कंपनियों का मन खट्टा होता जा रहा है। बड़ा कारण यह भी है कि घरेलू कंपनियां चीन और मलेशियाई कंपनियों की गुणवत्ता की बराबरी करने में नाकाम साबित हो रही है। भारत ने घर की छतों पर सोलर पैनल लगाकर 2022 तक 40,000 मेगावाट की क्षमता जोड़ने का लक्ष्य रखा है। इस लक्ष्य को पाने के लिए शुरू में सरकार ने सारे रूफटॉप सोलर प्रोजेक्ट पर 30 फीसदी तक सब्सिडी देनी शुरू की, लेकिन जल्द ही यह सब्सिडी सिर्फ गैर लाभकारी संस्थानों और सरकारी भवनों की छतों पर लगने वाले सोलर पैनलों तक सीमित कर दी गई। इसके अलावा बाहर से आने वाले फोटोवोल्टिक मॉड्यूल पर सेफगार्ड ड्यूटी लगाने से भी ये महंगे हो गए। सरकार जिन उपभोक्ताओं को सौर ऊर्जा का इस्तेमाल करने के लिए प्रोत्साहित कर रही थी, वे अब इस एनर्जी से दूर होने लगे हैं।
आम उपभोक्ताओं के बीच सोलर एनर्जी को लोकप्रिय बनाने की सरकार की योजना भी धराशायी हो गई है। अपनी ऊर्जा जरूरतों को पूरा करने के लिए सरकार फिर कोयला खनन के दोहन की नीति पर उतर आई है। यानी क्लीन ऊर्जा की दिशा में भारत की महत्वाकांक्षा सीधे पलटी खाती दिख रही है। अब देखना यह है कि सूरज की तपिश को संभालने में हम कितने कामयाब हो पाते हैं। बहरहाल एक और अहम समस्या और उससे उत्पन्न हालात के साथ हम फिर आपके सामने होंगे। तब तक बने रहे हमारे साथ।
बाय। सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरेट कलर, मेरा फेवरेट डेस्टिनेशन, मेरी फेवरेट डिश। पर कोई ये नहीं पूछता कि फेवरेट डिश मैं बनाती कैसे हूँ। अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुंच ही जाता है। सुरुचि मसाले, खाने में हो रुचि तो घर लाइए सुरुचि।